चीनी आज हमारी दिनचर्या का हिस्सा बन गई है, लेकिन इसका स्वाद जितना मीठा होता है, उसका शरीर पर प्रभाव उतना ही कड़वा। शायद यही वजह है कि चीनी को नई तरह की तंबाकू भी कहा जाने लगा है। देखा जाए तो डाइटिशियन से लेकर डॉक्टर तक सभी आपको चीनी कम से कम खाने की सलाह देते हैं। लेकिन सवाल ये उठता है कि चीनी का इस्तेमाल ना करें तो मिठास कहाँ से लाएँ? आज हम आपको यही बताने वाले हैं कि चीनी सेहत के लिए जहर है, तो इसके आयुर्वेदिक ऑप्शंस क्या हो सकते हैं जिसके इस्तेमाल से आपको मीठे का स्वाद भी मिल जाए और सेहत को कोई नुकसान भी ना हो। वैसे तो हम सभी जानते हैं कि ज्यादा चीनी खाना हानिकारक है, लेकिन क्यों हानिकारक है इसके लिए इसके निर्माण प्रक्रिया को समझना होगा। जब चीनी को बनाया जाता है तो उसे चमकदार बनाने के लिए चूना, carbon dioxide, calcium, phosphate, phosphoric acid का उपयोग किया जाता है। इतना ही नहीं, इसे इतने तापमान पर पकाया जाता है कि इसमें मौजूद पोषक तत्व निर्माण प्रक्रिया में ही खत्म हो जाते हैं। आइए अब जानते हैं कि कैसे चीनी शरीर में जाने के बाद हमारे ऑर्गन्स पर अटैक करती है। आपको बता दें कि जब भी हम चीनी खाते हैं तो वह जल्दी से डाइजेस्ट नहीं होती, जिससे बॉडी में हानिकारक रासायनिक प्रक्रिया शुरू हो जाती है और अंततः एसिड या आम बनता है जो गैस का कारण बनता है। इतना ही नहीं, शरीर में जाने के बाद ये शरीर में इंसुलिन को इम्बैलेंस कर देती है और ब्लड में शुगर की मात्रा को बढ़ा देती है। चीनी पूर्ण रूप से कार्बोहाइड्रेट होने के कारण ब्लड में सीधे पहुंचकर रक्त के दबाव पर असर डालती है, जो बीपी को हाई कर देता है। इतना ही नहीं, समय रहते बीपी को मेंटेन नहीं किया गया तो हार्ट अटैक और ब्रेन अटैक का खतरा भी बढ़ सकता है। कुल मिलाकर समझें तो चीनी सिर्फ छोटी-मोटी बीमारियों को ही नहीं बल्कि 60 से ज्यादा बीमारियों की वजह बनती है। लेकिन सवाल ये है, क्या है चीनी का अल्टरनेटिव? तो चीनी का सबसे बेहतरीन विकल्प है गुड़, जिसे खाने से खून भी बढ़ेगा और पाचन क्रिया भी बेहतर होगी। वहीं दूसरा विकल्प है देशी खांड और मिश्री। इसमें कैल्शियम और मिनरल्स भरपूर मात्रा में होते हैं। क्योंकि इसे रिफाइन नहीं किया जाता, जिसके कारण ये नुकसान की जगह आपको फायदा देते हैं। बात करें तीसरे ऑप्शन की तो रॉ हनी यानी कच्चा शहद, जो इम्यूनिटी के साथ वेट को भी कंट्रोल रखेगा। वहीं चौथे विकल्प के रूप में कोकोनट शुगर, जो चीनी का बढ़िया विकल्प है। इसमें कैलोरी तो चीनी के बराबर ही होती है, लेकिन ये ब्लड में शुगर को बढ़ने नहीं देता। तो आज से ही मीठे के तौर पर चीनी की जगह इनका इस्तेमाल करें और सैकड़ों बीमारियों से बचे रहें।